हेलो प्रेंट स्वागते आपका मेरी यूटूब चैनल में तो पिसली वीडियो में हमने ये ओडर और ओडर आइटम के मॉडल्स को क्रियेट किया था अब हमें यहाँ पर दो और फिल्ड है जिसको हमें एड करनी है सबसे पहले तो एक पेमेंट आइडी और एक पेड जो होगी जो पेड होगी वो बुलियन फिल्ड होगी उसमें हम अगर कोई आके पेमेंट करता है तो वो चेक हो जाएगा तो सबसे पहले हम ये दो फिल्ड को क्रियेट कर लेते हैं तो पेमेंट आइडी इसको हम care field रखेगे और उसकी max length फिर हमें इसको null is equal to true करना है और blank is equal to be true करना है blank is equal to true और एक और field है paid तो उसको हम रखेंगे boolean field और इसका जो default है वो हमें रखना है zero मतलब false और यह null is equal to true होगा अब हम इसको apply करना पड़ेगा तो इसके लिए हम use करेंगे python manage.py make migrations अब उसको migrate भी करना पड़ेगा तो migrate अब मैं मेरे local server को start कर लेता हूँ तो मुझे यहाँ पर यह जो दूब model हमें create किये वो हमें यहाँ पर नहीं दिखाई दी रहा है क्यूंकि हमें इसको register करना पड़ेगा admin.py में तो चलिए उसको register भी करा लेते हैं तो यह हमारे दो model register हो गए अब हम उसको admin panel में देख सकते हैं तो यह रहा हमारा order model और यह रहा order item तो अब हमें यहाँ पर यह जो order model है उसके नीचे ही यह वाला order item आला model आना चाहिए तो उसको हम एक करेंगे तो उसके लिए हम use करेंगे tubular inline का तो उसके लिए हमें सबसे पहले तो class create करने पड़ेगी class कॉनसे डेबल की होगी तो class होगी हमारे order item भी order item और इसको admin.tubular inline अब इसका model कॉनसा है हूँ हमें बताना पड़ेगा तो उसका model है order item अब एक और class क्रेट करेंगे order के लिए order model के लिए order admin और यहाँ पर लिखेंगे admin.model admin और यहाँ पर आएगा inline inline में हम order item tubular inline को यहाँ पर करेंगे pass और यह जो order admin है उसको हम pass करेंगे हमारा जो order table के लिए register किया था इसके pass तो अब यह जो दूर टेबल है वो एक एक टेबल में मुझे यह दूर मॉडल दीखेंगे तो इसको मैंने किया refresh तो यहाँ पर मुझे यह सबसे पहले यह order का model और नीचे आ रहा है order item का model हम यहाँ पर जीतने शाहे उतने products लेट कर सकते हैं और हमें इसको modify भी करना पड़ेगा तो वो हम अभी नहीं करेंगे कि अभी के लिए हमारे पास data नहीं है तो जब भी यह कोई data आ जाएगा तो जो हमारा user model है इस तरीके से दिखाए देगा यहाँ पर paid का आएगा किसने payment किया है या नहीं वो सब यहाँ पर आ जाएगा तो अगर आपको यह video अच्छी लगी हो तो please video को like कर देना और channel को भी subscribe कर देना Thanks for watching